A very good morning to you all. Welcome back to the next class. ये जो लास्ट क्वेश्चन हमने उस दिन छोड़ा था लास्ट वीडियो में, एक्सरसाइज 7.5 का, हमने कहा था कि क्वेश्चन क्लियर नहीं है, तो वो लास्ट क्वेश्चन है, Javed was given five upon seven of a basket of orange. एक बास्केट है जो कि ऑरेंज से फिलअप है, उसका फाइव अपान सेवन ऑरेंज जो है वो जावेद को दे दिया गया। What fractions of orange was left in the basket, तो बास्केट में कितना ऑरेंज बचा है उसका फ्रैक्शन आपको पता करना है। तो हमें ये नहीं पता है कि उस बास्केट में कितने ऑरेंज हैं, तो हम मान लेते हैं कि वो उस बास्केट में कितने ऑरेंज हैं, वन। तो कितना दे दिया गया उसको, five upon seven is given to the Javed. तो left orange is equal to one था, उसका फाइव अपान सेवन दे दिया गया, तो one minus five upon seven हम कर देंगे। इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सेवन वन जा सेवन एंड फाइव वन जा five, means seven minus five upon seven, seven minus five is equal to two. Answer क्या आ जाएगा, टू अपान सेवन। तो इसका मतलब टू अपान सेवन ऑरेंज उस बास्केट में अभी भी बचा हुआ है फाइव अपान सेवन देने के बाद। नेक्स्ट एक्सरसाइज है आपकी एक्सरसाइज 7.6। यहाँ पे आपको अनलाइक फ्रैक्शंस को ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है। तो जब भी हम अनलाइक फ्रैक्शन को ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हम डिनोमिनेटर का एलसीएम ले लेते हैं। जैसे आपका फर्स्ट फ्रैक्शन है two upon three plus one upon seven, तो थ्री और सेवन दोनों का एलसीएम हो जाएगा ट्वेंटी वन। थ्री से फर्स्ट फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से, फर्स्ट फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर क्या है थ्री, थ्री से हम ट्वेंटी वन को डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा सेवन। सेवन जो आया डिवाइड करने पे जो आया एलसीएम को हमने फर्स्ट फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से एलसीएम को डिवाइड किया, आया सेवन, उससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे उसके न्यूमरेटर को, तो यहाँ पे टू है, सेवन टू जा क्या हो जाएगा फोर्टीन, प्लस सेकंड फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से हम एलसीएम को फिर से डिवाइड करेंगे। सेकंड फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर है सेवन, सेवन से ट्वेंटी वन डिवाइड होगा आएगा थ्री, थ्री से हम मल्टीप्लाई कर देंगे उसके न्यूमरेटर में, उसका न्यूमरेटर वन है तो थ्री वन जा थ्री, तो क्या आया fourteen plus three is equal to seventeen upon twenty one. यही आंसर है आपका। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। जैसे, अ, सेक्शन बी है, सेक्शन बी है three upon ten and five upon, sorry three upon ten and seven upon fifteen, three upon ten plus seven upon fifteen. तो यहाँ पे हम फिफ्टीन और टेन का एलसीएम ले लेंगे तो आ जाएगा थर्टी। फिफ्टीन और टेन का एलसीएम क्या होगा? थर्टी। तो टेन थ्री जा थर्टी, थ्री थ्री जा नाइन प्लस फिफ्टीन टू जा थर्टी, सेवन टू जा फोर्टीन। तो fourteen plus nine is equal to कितना आएगा? Twenty three is equal to क्या हो जाएगा? ट्वेंटी थ्री अपान थर्टी। यही आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। बाकी बचे हुए सेक्शन आप क्लास फिफ्थ में आपको एक डिटेल में ये सारा ये addition of, uh, like fraction and addition of unlike fraction या सब्ट्रैक्शन ऑफ लाइक फ्रैक्शन या सब्ट्रैक्शन ऑफ अनलाइक फ्रैक्शन आपको डिटेल में बताया गया फिफ्थ में, तो आप इसे कर सकते हैं। You have to complete the question number first of exercise 7.6 and the last question of exercise 7.5। Thank you.